नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने ही यूट्यूब चैनल Karamveer में। DLIS 03 दिसंबर 2019 में जो ग्रुप फर्स्ट का जो पेपर हुआ था उसके सवाल हल कर रहे थे। इससे पहले मैंने पाँच सवाल हल करा दिए, हालाँकि पाँच ही करने होते, एक छठा सवाल उसी पेपर का मैं और करा रहा हूँ, क्योंकि वो सवाल भी अच्छा है और आपके आने वाले जो एग्जाम की दृष्टिकोण से भी बढ़िया है, और यदि इस टाइप का सवाल आता है तो उसमें एंट्रियाँ भी बहुत कम है और आप अच्छा स्कोर भी कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है ये एक एक सवाल बीस नंबर का आता है। तो इसी सवाल को मैंने कॉपी कर लिया है और कंप्यूटर के जरिए आपको मैं आपको तरीके से बताऊंगा। अब इसका क्या जो review of education in India, National Council of Educational Research and and N C R जो एंड ट्रेनिंग, यानी जो एन सी आर टी है उसने एक एजुकेशन के लिए रिव्यू तैयार किया है। अब यहाँ आपको सील ऑफ एन सी आर टी की सील होगी, इस तरह का सवाल आता है। और ये और अदर इन्फॉर्मेशन में आपको कॉल नंबर दे रखे हैं T dot four four, T का मतलब एजुकेशन होता है, फोर फॉर इंडिया, और ये ये गैप दे के तो ये अलग से ये इसका जो कॉल नंबर में इसकी गिनती नहीं है तो वैसे ही ऐसे लिखा होता है। और एक्सेस नंबर दे रखे हैं और साइज वगैरह, ये पेज नंबर, ये जो इसका जो ट्रिपल सी में ज़रूरत नहीं होती है, ये colon according to colon classification. अब जो आप यहाँ सवाल करते हैं तो उसको सवाल नंबर भी आप यहाँ पर दे के और कोष्टक में ट्रिपल सी कर सकते हैं। तो चलिए हम इस सवाल को हल करेंगे। तो सबसे पहले हमें मेन एंट्री बनानी पड़ेगी। मेन एंट्री में हम सबसे पहले ये जो जो अग्र अनुच्छेद है, जो हेडिंग सेक्शन है, इसमें हमें कॉल नंबर लिखने होते हैं। कॉल नंबर हमेशा आप पेंसिल से ही लिखेंगे। या कॉल नंबर लिखने के बाद हमें राइटर का नाम लिखना होता है। अगर यदि राइटर नहीं है तो उसका टाइटल लिखना होता है। इसमें जो राइटर कौन है, जो राइटर यही एन सी आर टी है, तो एन सी आर टी है तो इसको जो गवर्नमेंट वाली जो एंट्री आती है इसमें पहले स्थान का नाम फिर डिपार्टमेंट का नाम आता है। तो स्थान इंडिया है तो आप इंडिया लिखेंगे और इंडिया के बाद आप एक कोमा लगा देंगे। इंडिया के अंदर कौन सा डिपार्टमेंट है, अब देखो इसको जैसे ये डिपार्टमेंट है National Council of Education Research and Training, तो इसको जैसे काउंसिल ऑफ या कॉन्फ्रेंस ऑफ हो तो उसको हम कोष्टक के अंदर लिखते हैं, बाकी चीज़ें बाहर रखते हैं। अब इसको मैं देखो कैसे मैं लिख रहा हूँ, Educational Research and T R A I N I N G, फिर कोष्टक के अंदर नेशनल काउंसिल ऑफ, फिर आपको यहाँ पे हाइफन लगाना है और पूर्ण कोष्टक बंद करना है। अब इस तरीके से आप लिखेंगे। कहने का मतलब National Council of Educational Research and Training India, इस तरीके से लिखा जाता है कि पहले स्थान का नाम, फिर उसके बाद जो डिपार्टमेंटल का नाम, उसमें भी अगर यदि कॉन्फ्रेंस ऑफ हो या इस तरह का कुछ हो, वो नेशनल या इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस ऑफ हो, वो कोष्टक के अंदर आएगा। उसके बाद जो भी बचेगा वो उससे कोष्टक से पहले आ जाएगा। तो ये आपको ज़्यादा प्रैक्टिस पर आ, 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 हो जाएगा, आपकी सारी चीज़ें मजबूत हो जाएगी। और ये ऑफ लिखने के बाद हाइफन लगाना या डैश लगाना है और कोष्टक बंद कर देना और पूर्ण विराम लगा देना है। ये सूचना पूरी हो गई। अब इसके बाद आप निचली लाइन में आएंगे तो निचली लाइन में नया जो होता है हम यहाँ से शुरू करते हैं। अब इसमें इसका टाइटल लिखा जाएगा, ये इसका राइटर है, एनसीईआरटी राइटर हो गया, तो इसका जो टाइटल है वो review of review of education in India. और फिर अब इसमें सन दे रखा है तो सन भी हमें लिखना पड़ेगा। अब सन इसमें 2005 है तो कोष्टक में 2005 कर देंगे, और यदि नहीं है तो नहीं लिखना हमें, जो सवाल हमें दे रखा उसी के अकॉर्डिंग हमें करना है। और उसके बाद कौन सी चीज़ है हमारे पास, कोई न तो सीरीज की एंट्री न एडिटर, कुछ भी नहीं है, और सीधा आपको एक्सेशन नंबर यहाँ पर लिख देना है एक स्थान छोड़ के 1833, ये इतना लिख दिया और ये कर दिया। उसके बाद हम क्या करेंगे कि चेन प्रोसीजर बनाए, यानी कि श्रृंखला प्रक्रिया बनाएंगे। तो किसकी बनाएंगे, अब ये इसमें टी डॉट फोर फोर है तो आप यहाँ पर पहले टी कर दो और फिर टी डॉट फोर फोर। अब आप Colon Classification में जो टी है 2.4 पेज पर टी के लिए आप क्या देखेंगे, एजुकेशन, और डॉट किसके लिए लगता है, स्थान के लिए लगता है, तो स्थान आ जाएगा आपके इंडिया। जो, जो फोर फोर है वो इंडिया के लिए है, तो आप पहले इंडिया लिख देंगे, फिर कॉमा, फिर ऊपर वाला लिख देंगे एजुकेशन। ये दो हो गया आपके सी आई ई यानी क्लास इंडेक्स एंट्री। अब आप क्या करेंगे, इसी की ट्रेसिंग बनाएंगे जो इसी के जस्ट पीछे होती है। तो इसमें सबसे पहले ये चीज़ें लिखी जाती है, जो ये इंडिया एजुकेशन, और इसमें आधा से थोड़ा इधर, मतलब आधा यहाँ तो यहाँ से शुरू कर देंगे इंडिया, और पूर्ण विराम जरूर लगाना आपको। उसके बाद दूसरे लिखेंगे और पूर्ण विराम लगा देना। अब ये सी आई होगी। और उसके बाद क्या आएगा इसी में, इसका जो राइटर है, राइटर एन सी ई आर टी, ये पूरा आ जाएगा, ये इंडिया एजुकेशन रिसर्च सारा आ जाएगा यहाँ।
अब इसमें जो है ये सारी इस आधे से इधर कुछ नहीं आनी चाहिए, सारा यहीं से हम शुरू करेंगे। वो बस अगर उधर जगह नहीं बच रही है तो सीधा इसी इसी एक सीध में लिखना है आपको। ये यहाँ पर फिर कोष्टक आप बंद कर देंगे और पूर्ण विराम लगा देंगे। इतना ही है, बाकी कोई चीज़ इसमें है नहीं। आप देख, अब आपको एक चीज़ समझ में आ गई हो या नहीं आई, आप कहेंगे कि इसमें टाइटल क्यों नहीं आया। टाइटल का मतलब रिव्यू पे एजुकेशन है तो ये इसमें एजुकेशन इंडिया में आधी चीज़ें आ गई है, तो वो रिपीटेशन नहीं होगा। यदि नहीं हो, होता, अगर रिपीटेशन इसमें कॉल नंबर में कई बार नई चीज़ें होती है तो वो आती है। तो इसके बाद न तो इसका कोई एडिटर कुछ भी नहीं है। अब हम क्या करेंगे, क्लास इंडेक्स एंट्री, एक इंडिया एजुकेशन और एजुकेशन इन दोनों की बना देंगे। तो आप यहाँ लिख देंगे इंडिया एजुकेशन पूर्ण विराम। उसके बाद एक लाइन आपको लिखनी पड़ती है, हमेशा हम लिखते हैं for the documents in this class and its sub division. अब इसमें कौन सा कैपिटल अक्षर है वो भी आपको ध्यान रखना है कि ये किताब में से आप देख सकते हैं। अब ये इसमें फॉर द डॉक्यूमेंट्स में ये एफ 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 कैपिटल आएगा और ये क्लास नंबर में ये जो सी है, ये जो पहला सी है ये कैपिटल होगा and its sub division S capital होगा और सीधा इसमें क्लासिफाइड में ये सी कैपिटल, पार्ट में ये कैपिटल और बाकी क्लास नंबर में ये एक सी और एन ये कैपिटल है। इतना ये होगा। और उसके बाद आप नीचे क्या करेंगे कि इसके जो वर्गांक है, जो यहाँ इंडिया एजुकेशन के आपने क्या लिए थे वो चेन प्रोसीजर में, वो आप ये टी डॉट फोर फोर ये लिख देंगे, टी डॉट फोर फोर। और उसके बाद जो सेकंड सी आई है आपकी, वो आपकी सिर्फ ये एजुकेशन है, तो आप एजुकेशन लिख देंगे। तो यहाँ आप एजुकेशन लिखेंगे, एजुकेशन और पूर्ण विराम। उसके बाद ये for the documents dot dot करके लास्ट में क्लास नंबर इस तरीके से आप करके, और यहाँ पर लास्ट में जो एजुकेशन आपने वहाँ से जो कॉल नंबर दिए वो यहाँ पेंसिल से लिख, ध्यान रखें आप जो भी कॉल नंबर है हमेशा पेंसिल से लिखें। और उसके बाद इसमें क्या बचता बचा था, एक एक ही है ऑथर एंट्री, तो वो बुक इंडेक्स में एक ऑथर एंट्री ही है, बाकी कोई चीज़ है नहीं, तो हम यहाँ पर ऑथर एंट्री कर देंगे, बुक इंडेक्स एंट्री। अब ऑथर एक ही है तो ऑथर का जो नाम है वो हम यहाँ से ये ले लेंगे।
अब यहाँ अगर जगह नहीं बची तो नीचे भी आ सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो अब इसके बाद हम यहाँ क्या लिखेंगे, इसका टाइटल, टाइटल क्या है, review of education in India, review of education in India, ये इसका टाइटल है। तो ये टाइटल हम वहाँ पर लिख देंगे। तो ये 2005 उस सवाल में नहीं है तो, लेकिन उसमें जो मेन एंट्री में हम लिखते हैं और यहाँ पर आपको ये टाइटल आपको लिखना है और लिखना वो भी आपको कैपिटल अक्षर में लिखना पड़ेगा। यहाँ जो भी हम चीज़ लिखते हैं वो हम कैपिटल में लिखते हैं। और वैसे तो, तो पूरा लिखना चाहिए, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात है दो अक्षर जो पहले वाले वो हम लिख सकते हैं। और उसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा, ये, ये यहाँ नहीं, सॉरी यहाँ लिखना था, ये यहाँ हम लिख देंगे, ठीक है। और उसके बाद इसके नीचे हम इसके जो वर्गांक है, जैसे सवाल हम दे रखा है वैसे वैसे हम लिखेंगे, टी डॉट फोर फोर और पी जीरो फाइव ये है। और बाकी एंट्रियाँ इसमें ये है नहीं, इतना ये सवाल था, बिल्कुल छोटा सा ही सवाल है। आप इसमें पूरे में से पूरी अब देख सकते हैं कि ये मेन कार्ड में आपने यहाँ कॉल नंबर लिखे, उसका जो टाइटल, जो डिपार्टमेंट का नाम है, लेखक का नाम किस तरीके से आपने लिखा है उसका टाइटल लिख दिया। और उसके बाद ये इसकी दो छोटे दो इसके वर्गांक बने और ये आपने ट्रेसिंग बिल्कुल बढ़िया बना दी। और इसकी चार, एक दो तीन, तीन ही एंट्रियाँ बनी, एक ये दो और ये तीन, और आपको बीस नंबर से बीस नंबर पूरे मिल गए। तो इससे बढ़िया क्या हो सकता है। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, जैसे ही मैं नया वीडियो बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। अगली वीडियो में फिर मिले, तब तक के लिए धन्यवाद।